जय हिंद दोस्तों, देखिए आज मैं आपको बताऊंगा जुलाई और अगस्त दोनों महीने मिला करके तीन सबसे बढ़िया सबसे बेस्ट sarkari vacancy के बारे में, जिसके लिए आप फॉर्म दोस्तों जुलाई से शुरू हो रहा है और अगस्त तक इसका अप्लाई चलेगा, ठीक है। और तीन सबसे बेहतरीन sarkari naukri के बारे में आपको जानकारी देंगे। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं विभाग की बात करेंगे, डिपार्टमेंट, तो जो भी हम वैकेंसी बताएंगे ये गवर्नमेंट डिपार्टमेंट होगा, यानी सरकारी होगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। यहाँ पर प्राइवेट नौकरी के बारे में आपको नहीं बताएंगे। टोटल पोस्ट की यदि बात करेंगे तो अप्रॉक्स फिफ्टी थाउजेंड यानी लगभग पचास हज़ार के आप आसपास आपका सीट रहेगा। योग्यता देख लीजिए, इस पे सिंपल सा टेंथ मांगा है। तीनों वैकेंसी में केवल 10th pass होना आपका जरूरी है, परसेंटेज वगैरह का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। फी की बात करेंगे तो केवल सौ रुपये आपको फॉर्म भरने में देना होगा, बाकी एस सी एस टी महिलाओं का इस पर पैसे भी नहीं लगेंगे, इनका जीरो जीरो में फॉर्म भरा जाएगा। वैकेंसी की बात करेंगे ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है, पूरे भारत के विद्यार्थी कहीं से भी फॉर्म को भर सकते हैं और कहीं भी नौकरी ले सकते हैं। सैलरी की बात करेंगे तो सैलरी आपको जॉब वाइज मिलेगा, सब वैकेंसी में अलग अलग सैलरी है, किसी में सत्ताईस हज़ार है, किसी में बत्तीस हज़ार है, किसी में पंद्रह हज़ार है, तो अलग अलग सैलरी है। पोस्टिंग भी आपका अलग अलग होगा, ऑल इंडिया में कहीं भी आपका पोस्टिंग होगा, पूरी भारत का ये वैकेंसी है। तो अभी हम दोस्तों सभी वैकेंसी का अलग अलग आपको बताएंगे, ठीक है, कि एज लिमिट क्या है, सैलरी क्या है, सिलेबस क्या है, फी क्या है, तो सभी वैकेंसी का अलग अलग ए टू जेड जानकारी देंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को ऑल पे प्रेस करके रखिएगा, ताकि जो भी नया नया वैकेंसी निकलेगा सबका इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलता रहे। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो देखिए एक नंबर की जो वैकेंसी है वो है S S C M T S नई भर्ती 2024 का फॉर्म निकला हुआ आप लोगों को पता होगा, जो कि टेंथ लेवल का अभी सबसे बढ़िया वैकेंसी अभी अप्लाई चल रहा है। टोटल पोस्ट की बात करेंगे तो तिरासी सौ छब्बीस, आठ हज़ार तीन सौ छब्बीस टोटल सीट है। तो इसमें से दोस्तों एक सीट आप ले सकते हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा सीट पहले नहीं निकला था। पहले दोस्तों बहुत कम सीट निकला था, लेकिन 2024 में आपके लिए काफ़ी बढ़िया गोल्डन चांस है कि तिरासी सौ छब्बीस आपका वैकेंसी है। पोस्ट का नेम देख लीजिए, इस पर एम टी एस का सीट है और हवलदार का सीट है, दो तरह का इस पर वैकेंसी होता है, आप लोगों को पता होगा। क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो 10th pass इस पर योग्यता है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं चाहिए। और हाँ, बहुत सारे लोग पूछेंगे कि सर एम टी एस का अलग फॉर्म भराएगा कि हवलदार का अलग भराएगा, ऐसा नहीं है, एक ही फॉर्म आपको भरना है और उसी में पोस्ट का प्रेफरेंस आपको डालना है कि आप किस राज्य में कहाँ कहाँ पोस्ट का प्रेफरेंस डालना चाहते हैं, हवलदार को एक नंबर में रखना चाहते हैं कि एम टी एस को एक नंबर में रखना चाहते हैं। तो ये दोस्तों आपको पोस्ट प्रेफरेंस भरना होगा, आपको फॉर्म एक ही भरना है। एज देख लीजिए, कम से कम 18 साल तो आपका एज होना चाहिए, अधिक से अधिक 25 साल और अधिक से अधिक 27 साल। दो तरह का इस पे एज लिमिट है और दो तरह का वैकेंसी है। देखिए एम टी एस और हवलदार, ठीक है, एक में 18 से 25, एक में 18 से 27। बाकी रिलैक्सेशन भी मिलेगा। रिलैक्सेशन कितना मिलेगा, सभी ओबीसी को 3 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा और सभी एस सी एस टी को यहाँ पर 5 ईयर यानी 5 साल का रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। फी देख लेते हैं कितना लगेगा इस पे। तो देखिए दोस्तों जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस इन तीन कैटेगरी के स्टूडेंट को हंड्रेड रुपीज़ इस पे पेमेंट करने की ज़रूरत है। बाकी अदर को यहाँ पर पैसे नहीं लगेंगे। यदि आप एससी हैं, एसटी हैं या फिर महिला हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, इनका फ्री में फॉर्म फिलअप हो जाएगा। अप्लाई डेट देख लीजिए, लास्ट डेट इसका है दोस्तों 31 जुलाई 2024, ठीक है। ये फॉर्म जो है ना 27 जून से ऑनलाइन चल रहा है, ठीक है, और 31 जुलाई 2024 इसका अंतिम तिथि है, तो नोट कर लीजिए। एग्जाम डेट देखिए दोस्तों, इसका अक्टूबर नवंबर 2024 में इसका परीक्षा होने वाला है, तो उसी हिसाब से आपको तैयारी भी करना पड़ेगा। आगे यदि बात करेंगे, देखिए एसएससी एमटीएस का सिलेक्शन प्रोसेस, तो सिलेक्शन प्रोसेस में आपका तीन स्टेप है। सीबीटी एग्जाम होगा, फिर आपका फिजिकल टेस्ट होगा, ओनली हवालदार के लिए होगा, एमटीएस में आपका फिजिकल नहीं होता है। इसके बाद आपका मेडिकल होगा, फिर डीवी करके आपका फाइनल इस पर ज्वाइनिंग कर देगा। तो मेनली यही तीन प्रोसेस पार कीजिएगा, आपका नौकरी हो जाएगा। अब एग्जाम पैटर्न की बात करेंगे, एग्जाम पैटर्न में क्या क्या होता है, तो देखिए इसमें दो एग्जाम होगा, सेशन वन और सेशन टू। आपका एक ही दिन होगा एग्जाम, लेकिन दोनों दो पार्ट में होगा, ठीक है। मतलब एक ही एग्जाम को दो भाग कर दिया, भाग वन और भाग टू। तो भाग वन और भाग टू यानी सेशन वन और सेशन टू। देखिए सेशन वन क्या होता है, ये क्वालिफाइंग होता है, ये मेरिट में नहीं जुड़ेगा, और सेशन टू आपका मेरिट में जुड़ेगा, सेशन टू से आपका मेरिट बनेगा, ठीक है। इसलिए सेशन वन में केवल पास करने लायक आपको पढ़ना है और पूरा दिमाग लगा देना है सेशन टू में, क्योंकि सेशन टू ही आपका मेन है। अब यहाँ पर देखिए सिलेबस हम आपको समझाते हैं। देखिए अब बात करेंगे सेशन वन का सिलेबस का, कि इसका सिलेबस क्या है। तो इस पर दो सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछेगा, रीजनिंग से 20 क्वेश्चन और मैथमेटिक्स से 20 क्वेश्चन। टोटल कितना क्वेश्चन हो गया, 40 क्वेश्चन, प्रत्येक क्वेश्चन तीन तीन नंबर, तो हो गया 120 नंबर का आपका सेशन वन होता है, ठीक है। और हाँ, इस पर टाइम आपको मिलेगा 45 मिनट का आपको टाइम मिलेगा और नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। इस पर बढ़िया बात है कि माइनस मार्किंग इस पर नहीं रहता है, ठीक है। और मिनिमम क्वालिफाइंग करने के लिए मार्क्स कितना लाना होगा अभी हम आपको बताएंगे, क्योंकि आपको हम पहले ही बताया ना कि सेशन वन जो है ये केवल क्वालिफाई के लिए है और सेशन टू का ही मेन वैल्यू है। तो सेशन वन में पास करने के लिए देखिए कैटेगरी वाइज अलग अलग नंबर है, जनरल का तीस परसेंट है, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का पच्चीस परसेंट है और एससी एसटी का बीस परसेंट है। तो सेशन वन में आपको केवल पास करना है, क्या करना है, केवल पास करना है। मेन आपका मेरिट बनेगा सेशन टू से, ठीक है, सेशन टू से आपका मेन मेरिट बनेगा। अब यहाँ पर बात करेंगे सेशन टू का सिलेबस। तो सेशन टू का सिलेबस देख लीजिए, जीके और जीएस यानी जनरल स्टडीज़ और जनरल नॉलेज मतलब करंट अफेयर्स मिला करके 25 क्वेश्चन पूछेगा और इंग्लिश से पूछेगा 25 क्वेश्चन। तो टोटल कितना हो गया, 50 क्वेश्चन गुना तीन, तो डेढ़ सौ नंबर का आपका हो गया दोस्तों सेशन टू। इस पे नेगेटिव मार्किंग रहेगा, ठीक है। टाइम मिलेगा आपको 45 मिनट, नेगेटिव मार्किंग एक बटा तीन यानी जीरो पॉइंट तीन तीन का नेगेटिव मार्किंग है। तो सेशन वन में क्या है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, और सेशन टू में नेगेटिव मार्किंग है, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। और मेन वैल्यू उसी का है जिस पे नेगेटिव मार्किंग है, यानी सेशन टू का। समझ में आ गया। अब देखिए नेक्स्ट वैकेंसी आपको हम बताते हैं, जो कि दोस्तों इंडिया पोस्ट जीडीएस वैकेंसी 2024। आपको पता होगा कि अभी डाक विभाग में बहुत बढ़िया पोस्ट के लिए वैकेंसी निकला है जीडीएस, जिस पर आपका एग्जाम नहीं होगा, आपका डायरेक्ट नौकरी होगा। टोटल पोस्ट देख लीजिए चवालीस हज़ार दो सौ काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, बहुत ज़्यादा इस बार सीट निकाला है दोस्तों, तो इस बार आपको सिलेक्शन लेना है। टोटल पोस्ट कितना हो गया, 44,000 से प्लस है। योग्यता की बात करेंगे तो देखिए 10th पास तो आपका होना चाहिए, मिनिमम 10वीं पास हैं तब आप भर सकते हैं। साइकिल चलाने का आपका नॉलेज मांगा है तो साइकिल चलाना कौन नहीं जानता आज के टाइम पे, ठीक है, तो साइकिल चलाना आपको आना चाहिए। कंप्यूटर का नॉलेज लिखा है, कोई प्रॉपर यहाँ पर टेस्ट नहीं होगा, सिर्फ नॉलेज है तो हाँ आप यस कर दीजिएगा, हाँ मुझे नॉलेज है, और नॉलेज यदि नहीं भी है ना तो आप सीख लीजिएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। लोकल लैंग्वेज की बात करेंगे तो जिस भी क्षेत्र से आप भरेंगे उस क्षेत्र का आपको भाषा का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि यदि आप उदाहरण के लिए बंगाल से फॉर्म भरते हैं तो आपको बांग्ला आना चाहिए, ठीक है। जैसे उड़ीसा से फॉर्म भरिएगा तो आपको उड़िया आना चाहिए। और यदि आप चाहते हैं कि हम हिंदी जानते हैं तो हिंदी भाषा जहाँ जहाँ बोला जाता है ना वहीं से आप फॉर्म को भर दीजिएगा, हिंदी भाषी राज्य से। जैसे कि आपका राजस्थान हो गया है ना, आपका यूपी हो गया, उत्तराखंड हो गया, आपका बिहार हो गया, झारखंड हो गया, ये सब हिंदी भाषी क्षेत्र हैं, तो यहाँ से फॉर्म भरिएगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी लोकल भाषा होना चाहिए। मैथ और इंग्लिश, ये टेंथ में आपका दो विषय जो है ना ये बहुत ज़रूरी है, मैथ और इंग्लिश तो एकदम होना ही होना चाहिए। एज की बात करेंगे, एज कितना होना चाहिए तो कम से कम 18 साल, अधिक से अधिक 40 साल आपका एज लिमिट मांगा है दोस्तों। देखिए एज लिमिट रिलैक्सेशन अलग से मिलेगा, सभी ओबीसी को 3 साल का छूट मिलेगा, सभी एससी एसटी को 5 साल का बढ़िया रिलैक्सेशन देखने को मिल रहा है। फी की बात करेंगे तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस इनको 100 रुपया पेमेंट करने की ज़रूरत है, बाकी अदर को यहाँ पर कोई भी फी देने की ज़रूरत नहीं है, इनका फ्री में फॉर्म फिलअप होगा। अप्लाई डेट देख लीजिए, 15 जुलाई से ऑनलाइन चालू हो गया है, 5 अगस्त इसका लास्ट डेट है, तो नोट कर लीजिए दोस्तों, 15 जुलाई से फॉर्म चालू है, 5 अगस्त तक, 15 अगस्त नहीं 5 अगस्त ही लास्ट डेट है, बढ़िया से देखिए आप लोग, ठीक है। अब बात करेंगे सैलरी, तो देखिए सैलरी इस पर दो तरह का सैलरी है, पोस्ट इस पर तीन तरह का है, ठीक है। एक है आपका बीपीएम, दूसरा है एबीपीएम और तीसरा है डाक सेवक। लेकिन सैलरी आपका दो तरह का है, बीपीएम में 12,000 आपका स्टार्टिंग सैलरी रहेगा, एबीपीएम और डाक सेवक में आपका 10,000 स्टार्टिंग सैलरी रहेगा, 10,000 से ऊपर भी हो सकता है, ठीक है। तो ये मतलब आगे चल के बढ़ भी जाता है। सबसे बढ़िया वैकेंसी इसका है कि इस पर आपका एग्ज़ाम नहीं होता है, इस पर किसी भी प्रकार का कोई परीक्षा नहीं होगा, आपका डायरेक्ट इस पर टेंथ का मार्क्स जितना आया है ना उसी के आधार पर मेरिट बनेगा और नौकरी आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए merit list based on tenth percentage, ठीक है। टेंथ में जितना भी आपने नंबर लाया है, यदि आपका 80% है, 90% है, तो आप दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन ले सकते हैं। कितना परसेंटेज में भरना चाहिए तो देखिए दोस्तों हम आपको क्लियर बोलते हैं, यदि आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं तो आपका 80% प्लस है तो आप एकदम भर दीजिएगा, ठीक है। और बाकी यदि आप एससी एसटी हैं तो आपका 75% भी है ना तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि सीट बहुत ज़्यादा है, एक सीट आपका हो सकता है। क्लियर है। तो देखिए दोस्तों 3 नंबर वैकेंसी भी काफ़ी बेहतरीन नौकरी है, ये है इंडियन नेवी में ट्रेड्समैन का नया वैकेंसी अभी आया है, आप लोगों को पता होगा, जो कि टेंथ लेवल का काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है। आप इसके लिए फॉर्म भर दीजिएगा। टोटल पोस्ट सेवन फोर्टी वन, सात टोटल सीट है। एज की यदि बात करेंगे तो कम से कम अठारह से पच्चीस साल, अठारह से सत्ताईस साल, अठारह से तीस साल, तरह तरह का अलग अलग यहाँ पर पोस्ट है और अलग अलग सब में एज लिमिट मांगा है, ठीक है। और सभी में दोस्तों तीन आप तीन साल आपको ओबीसी को छूट मिलेगा, एस सी को पाँच साल का बढ़िया छूट मिल रहा है। अप्लाई करने में देखिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को दो सौ पंचानवे रुपये लग रहा है और बाकी अदर कैटेगरी का यहाँ पर कोई पैसा नहीं लग रहा है। अप्लाई डेट की बात करेंगे तो बीस जुलाई से फॉर्म चालू है, दो अगस्त लास्ट डेट है। क्वालिफिकेशन इस पर टेंथ मांगा है, ट्वेल्थ मांगा है, आईटीआई है फिर भी आप भर सकते हैं और साथ में बीएससी वगैरह यदि आप किए हैं फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस पर अलग अलग पोस्ट है, अलग अलग इस पर क्वालिफिकेशन मांगा गया है, ठीक है। तो अपने क्वालिफिकेशन के हिसाब से आप फॉर्म भरिएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की यदि बात करेंगे तो इस पर तीन चार स्टेप है। पहले आपका एग्जाम होगा, फिर आपका फिजिकल टेस्ट होगा, फिर आपका डीवी होगा, फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा और फाइनल आपका यहाँ पर ज्वाइनिंग कर देगा, ठीक है। तो यदि बात करेंगे एग्जाम के सिलेबस में क्या क्या पूछेगा तो देखिए तो देखिए रिटर्न का सिलेबस, इस पर 100 क्वेश्चन रहेगा, 100 नंबर रहेगा, ठीक है। 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स। आपका रीजनिंग से रहेगा 25 क्वेश्चन, मैथ से पूछेगा 25 क्वेश्चन, इंग्लिश से पूछेगा 25 क्वेश्चन, जीके करंट अफेयर्स 25 क्वेश्चन, टोटल 100 question यहाँ पर रहेगा। इसके बारे में डिटेल वीडियो दोस्तों हम बहुत जल्द लेकर के आएंगे, इंडियन नेवी का बोर्ड में आपको समझाएंगे। तो उम्मीद करेंगे दोस्तों आपको समझ में आ गया है। आप सभी वैकेंसी के लिए फॉर्म भर दीजिएगा और किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, उस पर हम वीडियो बना देंगे। अधिक जानकारी पाने के लिए आगे भी अपडेट मिलता रहेगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।